नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय atharva academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है पॉलिटी से रिलेटेड, जिसमें हम attorney general of India, solicitor general of India और इसी के साथ साथ हम advocate general of the state के बारे में जानेंगे। आप इन सभी पोस्टों के बारे में लगातार न्यूज़पेपर में पढ़ते रहते हैं। यहाँ पर हम आज के वीडियो में हम जानेंगे कि सरकार को अगर किसी लीगल मैटर पे, किसी से लीगल मैटर पे या कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर पे, संवैधानिक मसले पर अगर सरकार को सलाह लेनी होती है तो वो सलाह किसके द्वारा, किससे लेती है। इसके अलावा सरकार अपने कानूनी मसलों को सुप्रीम कोर्ट में किस किसके द्वारा रिप्रेजेंट करवाती है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तीन पोस्ट के बारे में, जहाँ बात हो रही है attorney general of India, solicitor general of India और advocate general of the state. यहाँ पर एक और चीज़ है, तीन पोस्ट की बात कर रहा हूँ तो इनमें से दो पोस्ट की बात करें, attorney general और advocate general, इन दोनों का उल्लेख तो हमको संविधान में मिलता है। अगर हम बात करें attorney general का, तो इसका उल्लेख हमको मिलता है संविधान में। अगर हम देखें तो आर्टिकल 76 संबंधित है किससे, attorney general of India से। और वहीं हम बात करें advocate general of the state के बारे में, तो इसके संबंध में हमारा आर्टिकल 165 वन आर्टिकल 165 संबंध है किससे, advocate general of the states के साथ में। यहां पर मैंने दो की बात तो करी है, इन दोनों का उल्लेख तो आपको कहां मिलता है, संविधान में मिलता है, लेकिन solicitor general of India इसका उल्लेख हमें कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलता है। ये solicitor general of India basically क्या है, एक स्टेचुरी पोस्ट है जो कि कानून के द्वारा निर्मित की गई है। किस लिए निर्मित की गई है, क्योंकि attorney general of India को असिस्ट करने के लिए। तो सबसे पहले हम एक स्टेप बाय स्टेप आगे चलते हैं, फिर इसको डिटेल में हम समझते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं आर्टिकल 76 की। अगर हम आर्टिकल 76 में बात करें तो एक सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए एक सर्वोच्च लीगल ऑफिसर की पोस्ट क्रिएट की गई है। ये आर्टिकल 76 संबंधित है किससे, attorney general of India से। सरकार का ये सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है जो कि सरकार को विभिन्न कानूनी मसलों पर अपनी सलाह देता है, विभिन्न संवैधानिक मसलों पर अपनी सलाह देता है। इसके अलावा सरकार के, सेंट्रल गवर्नमेंट के कोई भी कानूनी मसले आते हैं तो उसको ये सुप्रीम कोर्ट में रिप्रेजेंट भी करता है। इसी के साथ साथ सरकार के कोई भी कानूनी मसले को ये सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ पूरे देश में, हमारी जो टेरिटरी है उसमें किसी भी कोर्ट में ये सरकार की तरफ से खड़ा हो सकता है। अब एक और बात होती है, चूंकि ये इसका उल्लेख attorney general of India का उल्लेख कॉन्स्टिट्यूशन में कहा किया गया है, तो इसका मतलब यह है कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, गवर्नमेंट पोस्ट नहीं है। तो इसके साथ साथ कुछ ओहदा भी इसके साथ में कुछ जुड़ा हुआ रहता है। अगर हम बात करें तो आर्टिकल 76 के तहत जो है attorney general of India को एक स्पेशल अधिकार मिलता है कि ये लोकसभा और राज्यसभा में भी सरकार का रिप्रेजेंट कर सकता है। उनकी मीटिंग या कोई जॉइंट मीटिंग होती है दोनों सदनों की, तो उसमें भी ये सरकार के मामले को पेश कर सकता है, चर्चा में भाग ले सकता है, चर्चा में पूरी तरह से पार्टिसिपेट यानी क्वेश्चन आंसर क्वेश्चनों का जवाब दे सकता है। ये सारी प्रोसीजर में कौन शामिल हो सकता है? Attorney general of India. लेकिन चूंकि ये दोनों सदनों में से किसी का भी सदस्य नहीं है, तो अगर वहाँ पे कोई वोटिंग की बात आती है तो ये उसमें मतदान में शामिल नहीं होता है। तो ये तो हमारी बात होती है किसकी, आर्टिकल 76 की। आ, इसको हम आगे स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि क्या-क्या इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया है। लेकिन एक और चीज़ है, आर्टिकल 76 में बात की गई है लीगल एडवाइज़र की, जो कि कौन है हमारा attorney general of India. अब बात ये होती है, इसकी नियुक्ति आर्टिकल 76 में कहा गया है कि राष्ट्रपति के द्वारा होती है, और आपको पता है कि राष्ट्रपति जनरली काम करता है किसके सलाह पर, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, है ना। तो अगर देखा जाए तो इसकी नियुक्ति डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरह से सरकार से जुड़ी हुई होती है। जैसी सरकार चेंज होती है तो नई जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आती है तो वो आ, फिर अपने हिसाब से नए लीगल ऑफिसर को अपॉइंट करती है, attorney general को अपॉइंट करती है। तो ये परंपरा लगातार चलती आ रही है। अब यहाँ पर बात करते हैं आर्टिकल 76 में, तो चूंकि राष्ट्रपति इसकी नियुक्ति कर रहा है तो इसके लिए साथ में कुछ योग्यता की बात होती है। योग्यता इसकी वही होती है जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजों के नियुक्ति के लिए ज़रूरी होती है। यानी कि एक व्यक्ति जो कि सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त हो सकता है वह attorney general of India की पोस्ट पर नियुक्त हो सकता है। अब सवाल यह आता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति की जो बात हो रही है कि, की योग्यता की बात हो रही है, तो सुप्रीम कोर्ट के जजों की योग्यता क्या होती है? तो इनकी बेसिक योग्यता मैं उस पर नहीं जा रहा कि भारत का नागरिक होना चाहिए। बेसिक योग्यता यह है कि 10 साल उसने हाई कोर्ट में प्रैक्टिस की हो या 5 साल किसी हाई कोर्ट में जज रहा हो, वो व्यक्ति के attorney general of India के रूप में अपॉइंट हो सकता है। तो यहाँ तो ये बेसिक चीज़ें कही गई है। अब यहाँ पर आर्टिकल 76 से बात करता है किसकी, सेंट्रल गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे बात हो रही है। सेम वैसी की वैसी पोस्ट एक स्टेट के लिए भी क्रिएट की गई है, advocate general of the state, जो कि आर्टिकल 165 उससे संबंधित है। अब आर्टिकल 165 के तहत एक advocate general की नियुक्ति की बात की गई है और advocate general भी वही काम करता है जो कि आर्टिकल 76 के तहत attorney general सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए कर रहा था। यानी कि क्या करेगा advocate general, ये स्टेट लेवल पे जो राज्य को लीगल मैटर से संबंधित कोई मामला आता है तो उस पर सलाह देगा। राज्य के कानूनी मसलों को राज्य की टेरिटरी में जो भी कोर्ट होगी उसमें ये राज्य के को, राज्य सरकार को रिप्रेजेंट करेगा। और इसकी भी नियुक्ति कौन करेगा, इसकी नियुक्ति जैसे कि सेंट्रल में attorney general की नियुक्ति कौन कर रहा था, राष्ट्रपति कर रहा था, वैसे ही advocate general की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। और राज्यपाल भी आपको मालूम है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह के अनुसार काम करते हैं। तो यहाँ पर भी क्या होता है कि जब तक सरकार, अगर हम देखें तो इसके कॉन्स्टिट्यूशन में दोनों की पोस्ट के बारे में कोई टेन्योर की बात नहीं की गई है, कोई कार्यकाल की बात नहीं की गई। इसका मतलब यह है कि ये दोनों पोस्ट, जैसे कि attorney general राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत काम करेगा, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहेगा तब तक वो पोस्ट पे बना रहेगा। वैसे ही advocate general राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत काम करेगा, जब तक राज्यपाल चाहेगा तब तक वो पोस्ट पर बना रहेगा। तो ये बेसिक चीज़ें थी इनके बारे में। अब यहाँ पर एक और पोस्ट की बात आई है, solicitor general of India. तो अगर हम देखें तो solicitor general of India, इसका उल्लेख हमको संविधान में कहीं नहीं मिलता है। तो solicitor general of India इसका काम क्या होता है, देखिए सबसे पहली बात तो ये होती है कि solicitor general of India एक स्टेचुरी पोस्ट है, यानी कि एक कानूनी, आ, कानूनी, कानून के द्वारा एक पद जनरेट किया गया। और ये पद क्यों जनरेट किया गया, क्योंकि सरकार के अगर सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल पे देखें तो उनके कानूनी मसले बहुत सारे होते हैं, तो एक व्यक्ति इस चीज़ों को हैंडल नहीं कर सकता, तो उनकी सहायता के लिए ये पोस्ट रखी गई है। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो solicitor general of India ये क्या करता है, ये इनकी एक टीम होती है जो कि attorney general of India को विभिन्न मामलों में क्या करती है, असिस्ट करती है। और फिर solicitor general की टीम को भी असिस्ट करने के लिए additional solicitor general of India की पोस्ट क्रिएट होती है। तो ये तो हमने कुछ बेसिक बेसिक जानकारी देख ली है। अब हम देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन इनके बारे में क्या कहता है और एक एक चीज़ें हम देखते हैं, और इसके साथ साथ हम जानते हैं कि कौन सा फर्स्ट attorney general रहे थे और कौन से बाद के। अगर आपको मालूम होगा तो भारत के अगर देखें तो सबसे फर्स्ट attorney general जो थे वो थे आपके एम सी सीतलवाड़ साहब, जो कि लगातार तेरह साल तक, यानी कि लंबे समय तक भारत के attorney general के रूप में काम किया था। और अगर वर्तमान में देखें तो आर वेंकटरमनी हमारे वर्तमान के attorney general है। तो हम इसको एक एक करके देख लेते हैं ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाए इसके टॉपिक के बारे में।
सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आर्टिकल 76 क्या कहता है इनके बारे में, है ना। तो आर्टिकल 76 का अगर पहला क्लॉज देखें तो ये कह रहा है सीधे सीधे the president shall appoint a person who is qualified to be appointed a जज of the Supreme Court to be attorney general for India. ठीक है, यहां पर यह बात दो चीजें आ रही है आर्टिकल 76 में कि attorney general of India की नियुक्ति कौन करेगा, राष्ट्रपति करेगा, जो कि हम पहले देख चुके हैं। इसके साथ साथ उसकी क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, तो क्वालिफिकेशन उसकी वही होना चाहिए जो कि एक सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति के लिए योग्य होती है, है ना। अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति के लिए मैंने आपको बताया बेसिक चीज़ क्या चाहिए, 10 साल उसने लगातार हाई कोर्ट में प्रैक्टिस की हो या 5 साल हाई कोर्ट में जज रहा हो, ऐसे व्यक्ति को राष्ट्रपति द्वारा किसके रूप में नियुक्त किया जा सकता है, भारत के महान्यायवादी या attorney general के रूप में। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ आ, हम बेसिक चीज़ें जनरल नॉलेज की देख लेते हैं। भारत के अगर देखा जाए तो भारत के पहले attorney general थे एम सी सीतलवाड़ साहब, है ना। इन्होंने लगातार तेरह साल तक ये attorney general की पोस्ट पर रहे थे। और वर्तमान में अगर देखें तो वर्तमान में हमारे कौन है attorney general, आर वेंकट रमणी। ये हमारे वर्तमान के attorney general है, जो कि भारत सरकार के अगर देखा जाए तो मोदी गवर्नमेंट को जो भी लीगल एडवाइस दी जाती है या कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर पे जो भी सलाह दी जाती है वो वर्तमान में मोदी गवर्नमेंट को किसके द्वारा दी जाती है, आर वेंकट रमणी। या फिर मोदी गवर्नमेंट के अगेंस्ट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई भी अगर मामला आता है सुप्रीम कोर्ट में या इंडियन टेरिटरी में जिसी भी जिस भी कोर्ट में आता है तो उसको रिप्रेजेंट कौन करता है, आर वेंकट रमणी और उनकी टीम, है ना। जिसमें हम solicitor general, जैसे solicitor general वर्तमान में कौन है, तुषार मेहता। ठीक है, फिर सेकंड पॉइंट देखते हैं। तो सेकंड पॉइंट बोलता है आर्टिकल 76 का, it shall be the duty of the attorney general to give advice to government of India upon such legal matter and to perform such other duties of a legal character as may from time to time be referred or assigned to him by the president and to discharge the function conferred on him by or under this constitution or any other law for the time being in force. यहां पर यह बात की जा रही है कि इसका जो कर्तव्य होगा वो होगा कि ऐसे कानूनी मसलों पर, ऐसे कानूनी मसले पर सलाह देना सरकार को जो कि संविधान में उल्लेखित है, या राष्ट्रपति को लगता है कि आ, कोई कानूनी मसला उसके सामने आया है तो उसके बारे में वो राष्ट्रपति के द्वारा भी जो कार्य उसको दिया जाएगा कानूनी मसलों से रिलेटेड, उस पर भी ये सलाह देने के लिए बाध्य होगा। और इसके साथ साथ जो संविधान में जो इसको कानूनी मसलों के बारे में जो ड्यूटी दी गई है उसको उसके लिए भी attorney general अपनी सलाह देगा। फिर बात करते हैं आर्टिकल 76 का आ, का थर्ड पॉइंट है ना। यहाँ पर बात कर रहे हैं कि in the performance of his duties the attorney general shall have right of audience in all courts in the territory of India. यह बात मैं यहाँ पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ कि attorney general अपने कर्तव्यों के कर्तव्यों के निर्वहन के लिए, यानी कि जो भी लीगल मैटर में उसको रिप्रेजेंट करना होगा सरकार को, वो पूरे इंडियन टेरिटरी में जितने भी कोर्ट है वहाँ पर वो सरकार के मामले को रिप्रेजेंट कर सकता है, यानी कि वो सभी कोर्ट में खड़ा हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। ठीक है, फिर आर्टिकल 76 क्या कहता है? आर्टिकल 76 का फोर्थ पॉइंट ये कहता है कि attorney general राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही पद धारण करेगा। इसका मतलब यह है कि आर्टिकल 76 कहीं से कहीं तक attorney general के टेन्योर की बात या कार्यकाल की बात नहीं कर रहा है, है ना। इसलिए एक बार UPSC में अभी क्वेश्चन पूछा गया था कि सरकार चेंज होते ही attorney general चेंज हो जाते हैं, क्या ये नियम में कहा गया है? बेसिकली देखा जाए तो ये नियम में नहीं कहा गया है, लेकिन मैंने आपको बताया कि attorney general की नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। और प्रेसिडेंट किसके एडवाइस पे काम करता है? तो आपको पता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। अब जनरली क्या होता है कि लोकसभा डिसॉल्व हो गई या विघटित हो गई है या फिर आ, उसके जगह नई सरकार चुन के आई है, तो नई सरकार चुन के आएगी तो नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनेगी और नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर फिर वो अपने हिसाब से राष्ट्रपति को एडवाइस देती है कि हमको इस पर्टिकुलर पर्सन को हम देखना चाहते हैं attorney general के रूप में, और फिर इस तरह से उनका पद समाप्त हो जाता है। ठीक है, तो एक जनरली परंपरा बनी है कि सरकार चेंज होते ही क्या होता है, attorney general जो रहते हैं वो अपनी पद से क्या करते हैं, त्याग पत्र दे देते हैं, क्योंकि इसका रीजन मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है, अब इसके बाद में बात करते हैं सेम ऐसी ही पोस्ट जैसी कि हम attorney general की बात कर रहे हैं वैसी पोस्ट पोस्ट राज्य स्तर पे भी बन क्रिएट की गई है, जिसका उल्लेख हमको मिलता है आर्टिकल 165 में। आर्टिकल 165 बात करता है advocate general की या महाधिवक्ता की। अब महाधिवक्ता की बात करें तो इसमें वो attorney general जिस तरह सेंट्रल लेवल पे काम कर रहा था, महाधिवक्ता राज्य लेवल पे काम करेगा। वहां पर राष्ट्रपति उनकी नियुक्ति कर रहे थे, यहां पर इनकी नियुक्ति कौन करेगा, राज्यपाल नियुक्त करेगा। ठीक है, अब वहां पर बात आ रही थी कि यहाँ पर रा-, advocate general की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। और योग्यता की बात करें तो advocate general की पोस्ट पर उसे नियुक्त किया जाएगा जो कि हाई कोर्ट का जज बनने का योग्य होगा। किसका? हाई कोर्ट का जज, है ना। वहां पर बात आ रही थी किसकी? सुप्रीम कोर्ट के जज के योग्यता रखने वाले व्यक्ति को attorney general बनाया जाएगा। वैसे ही advocate general हाई कोर्ट के जजों की योग्यता वाले व्यक्ति को नियुक्त किया जाता है। अगर हम एमपी के, मध्य प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में देखें तो मध्य प्रदेश में पहले advocate general हमारे यहाँ हुए थे अधिकारी साहब, श्री अधिकारी साहब, एम अधिकारी, जो कि 1956 में जब हमारा स्टेट का पुनर्गठन हुआ था तब ये पहले advocate general बने थे एम अधिकारी, ठीक है। वर्तमान में देखें तो वर्तमान में हमारे यहाँ जो advocate general है मध्य प्रदेश के वो है प्रशांत सिंह। इनके पहले थे पुरुषेंद्र कौरव। और अगर बात करें प्रशांत सिंह की तो प्रशांत सिंह साहब मध्य प्रदेश के 19वें महाधिवक्ता हैं, ठीक है। इनकी नियुक्ति किस आर्टिकल के तहत की गई है? आर्टिकल 165 के तहत की गई है। और अगर हम बात करें तो प्रशांत सिंह advocate general है, तो इसका मतलब यह है कि ये हाई कोर्ट के जज बनने की भी योग्यता रखते थे, तभी इनको राज्यपाल द्वारा advocate general की पोस्ट पर नियुक्त किया गया है, ठीक है। इसके अलावा आर्टिकल 165 में देखें तो ये क्या करेगा, इसकी ड्यूटी की बात की गई है। आर्टि-, 165 के पॉइंट टू में देखें तो इनकी advocate general की ड्यूटी की बात की गई है कि राज्य को विभिन्न कानूनी मसलों पर सलाह देगा। इसके अलावा राज्यपाल को अगर लगता है तो वो आ, कुछ और अन्य का, कानूनी मसले भी जो है इनको सौंप सकता है, जिस पे ये सलाह देगा। इसके अलावा ये भी राज्य की टेरिटरी में जितने भी कोर्ट है उनमें और हाई कोर्ट में स्पेशली वहाँ पर राज्य के संबंधित कोई भी कानूनी मसला आता है तो राज्य सरकार को रिप्रेजेंट करने की जवाबदारी होती है advocate general पे, है ना। यानी अगर हम बात करें मध्य प्रदेश सरकार के अगेंस्ट कोई भी कोर्ट केस लाया जाता है तो उसमें मध्य प्रदेश सरकार को कोर्ट में रिप्रेजेंट कौन करते हैं? प्रशांत सिंह साहब, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पर भी ये बात हो रही है advocate general भी अपनी इनका advocate general के टेन्योर के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी बात नहीं की गई है। इसका मतलब यह है कि ये भी राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं। और मैंने आपको बताया राज्यपाल अपना कार्य काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की सलाह के अनुसार ही करते हैं। इसलिए यहाँ पर भी ऐसा ही होता है राज्यों में कि जैसे ही सरकार चेंज होती है तो सरकार चेंज होती है तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी चेंज होती है, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जब चेंज होती है तो फिर वो अपने अनुसार किसी को भी advocate general नियुक्त कर सकती है। क्लियर? तो ये हमने कुछ कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित बातें जानी थी। अच्छा, इसमें एक और फैक्ट है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं कहा गया है, जिसके बारे में आपको मैं थोड़ा सा बता देता हूं।
कि अगर हम बात कर रहे थे attorney general की, attorney general इंडियन टेरिटरी में, है ना, इंडियन टेरिटरी में किसी भी कोर्ट में मैंने बताया था आपको कि सरकार के मामलों को लेकर कोर्ट में सरकार को रिप्रेजेंट करता है। अब सवाल ये होता है कि अगर किसी ऐसे व्यक्ति के खिलाफ attorney general मामले को रिप्रेजेंट कर रहा है जिस व्यक्ति से, जिस व्यक्ति की तरफ से वो पहले से रिप्रेजेंट उसके मामले को रिप्रेजेंट कर सका था, यानी कि अगर बात करें, हम थोड़ा सा इसको अब आ, समझ लेते हैं। जैसे कि ये समझ मान लीजिए ये अपने attorney general है, है ना, और ये एक प्राइवेट व्यक्ति है, ठीक है, ये प्राइवेट इंडिविजुअल अगर हम बात करें, है ना, ये ए नाम का व्यक्ति है और ये हमारा attorney general है, ठीक है। अब सरकार, ये हमारी मान लीजिए कोर्ट है। अब बात ये हो रही है कि अगर attorney general sir, sir attorney general किसको प्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, ठीक है। अब इस प्राइवेट व्यक्ति या प्राइवेट फर्म या प्राइवेट कंपनी के अगेंस्ट कोई केस है जिसमें सरकार इन्वॉल्व है और सरकार को रिप्रेजेंट कर रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से attorney general, लेकिन पास्ट में attorney general कभी उस प्राइवेट इंडिविजुअल को के केस में रिप्रेजेंट कर चुका था और ये फर्म ये चाहती है कि इससे संबंधित जो बातें या राज attorney general के पास थे वो चाह रही है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को डिस्क्लोज ना करे, और इस बात को वो कोर्ट के संज्ञान में लाती है और कोर्ट के संज्ञान में आने पर फिर ये हो सकता है कि attorney general क्या कर सकता है, ऐसे मामले से क्या कर सकता है, अपने आप को बाहर कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक और बात हो रही है कि सरकार के सभी मामलों पे तो वो पैरवी करता है, इसके अलावा वो प्राइवेट प्रैक्टिस भी कर सकता है, लेकिन ऐसे किसी मामले में प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं कर सकता है जिसमें कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जुड़ा हुआ हो, है ना, जिसमें उसका हित जुड़ा हुआ हो या सरकार का हित जुड़ा हुआ हो, तो उसकी पैरवी नहीं कर सकता है। इसके अलावा एक और बात आती है, चूंकि आर्टिकल 76 के बाद, आर्टिकल 76 के तहत आपका attorney general और आर्टिकल 165 के तहत आपका है advocate general, दोनों ही तरीके से देखें तो दोनों ही क्या है, एक गवर्नमेंट के, गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो ये गवर्नमेंट के सर्वोच्च लीगल ऑफिसर है। जब अपने कार्यकाल के समय रहेंगे ये, यानी कि अगर जब इनका कार्यकाल चल रहा होगा, जब ये अपनी पोस्ट पे रहेंगे, तो उस दरमियान ये सरकार के खिलाफ कोई भी मामले की पैरवी नहीं कर सकते, यानी कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट किसी भी पैरवी में शामिल नहीं हो सकते। तो दो चीज़ आपने देख ली है कि अगर किसी प्राइवेट इंडिविजुअल या प्राइवेट फर्म के साथ में इनका कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इंटरेस्ट जुड़ा हुआ होगा तो ये अपने आप को विड्रॉ कर सकते हैं। दूसरा, टेन्योर के दौरान क्या है, सरकार के विरुद्ध में कोई भी मामले की पैरवी नहीं कर सकते हैं। तो आ, हमने आज attorney general, advocate general, इसी के साथ साथ solicitor general के बारे में भी आ, डिटेल में काफ़ी चीज़ें जानी है, जिससे रिलेटेड आपके मेंस के और प्री के कई सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा। Thank you very much.